Hi everyone, welcome back in your own YouTube channel जिसका नाम है JKSSB JKPSC SSC online tutorial. So आज की इस वीडियो में एक गुड न्यूज़ मैं शेयर करने जा रहा हूं सभी एस्पिरेंट्स के लिए जो पंचायत account assistant exam की तैयारी कर रहे हैं। और वो गुड न्यूज़ है कि हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं free online test series for panchayat account assistant exam. यहाँ पर आपको सभी सेक्शन की टॉपिक वाइज हम लोग टेस्ट सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं। ओके, और ये सारे के सारे टेस्ट होंगे हमारी Official Android App में। आपको करना क्या है, आपको सिंपली इंस्टॉल करना है प्ले स्टोर से हमारी Official Android App जिसका नाम है jkssb online tutorial. In fact इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, अदरवाइज आप सिंपली इसको प्ले स्टोर से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। ये हमारा लोगो है। इंस्टॉल करने के बाद अपने बैच में जाके बैच कोड में डालना है JKSSB test. अगर आप पूरा फुल मटेरियल लेना चाहते हैं पंचायत account assistant exam के लिए ऑन द स्पॉट, मैं फिर कह रहा हूं ऑन द स्पॉट, मतलब ये डेली का एक एक दो दो लेक्चर नहीं, अगर आप on the spot full study material लेना चाहते हैं account assistant के लिए, जिसमें आपको lectures, notes, MCQs, online test, ये सभी चीज़ें हम लोग प्रोवाइड करेंगे और ये पूरा फुल पैकेज आपको प्रोवाइड किया जाएगा सिर्फ 1499 में। ओके, इसकी एक्चुअल कॉस्ट जो है वो टू ट्रिपल नाइन है, बट हम लोग अभी ये 50% ऑफ पे हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं सभी कैंडिडेट्स को। और जितने भी कैंडिडेट जो इंटरेस्टेड हैं और, आ, मतलब डिटेल लेना चाहते हैं विद डेमो लेक्चर, वो मुझे मैसेज करें इस नंबर पे seven double zero six double three two seven two four. ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, ऑफिशियल व्हाट्सअप नंबर, आप इस पर मैसेज करिए, आपको सारी डिटेल प्रोवाइड कर दी जाएगी।
हेलो गाइस, तो आज हम यहाँ पे जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ accounting equation के बारे में करने वाले हैं। तो गाइस आई होप कि जो पीछे लेक्चर्स आपको पढ़ाए हुए हैं उन सब के बारे में आपको अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी। तो उनके बारे में अंडरस्टैंडिंग होने के बाद हम सीधा ही आज ये लेक-, ये लेक्चर पढ़ेंगे। लेक्चर नंबर 7 है ये। आज हम इसमें थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे कि accounting equation होती क्या है, ठीक है गाइस। और इसमें हम एक इलस्ट्रेशन को करेंगे, हम बताएंगे कि accounting equation किस तरह बनती है। तो बढ़ते हैं लेसन की तरफ, देखते हैं accounting equation होती क्या है। तो accounting equation जो है ये ड्यूअल कंसेप्ट जो होता है अकाउंटिंग का, उस पे बेस होती है। ड्यूअल कंसेप्ट क्या होता है, जिसमें ये बताया होता है कि डेबिट जो है, जितना डेबिट होगा उतना ही क्रेडिट भी होना चाहिए, ठीक है। जितना ही हमारा डेबिट होगा उतना ही हमारा क्रेडिट भी होना चाहिए। अब इसमें गाइस हम कौन है, इसमें हम कौन है, इसमें हम कौन है, इसमें हम है गाइस बिजनेस। हम है कौन, बिजनेस, ठीक है। हम कौन है, हम हम नहीं हैं, हम कौन है, हम बिजनेस हैं, ऑनर नहीं है हम, ठीक है। या-, याद रखना, जब भी हम की बात करते हैं बिजनेस में, यानी कि अकाउंटिंग में, हम कौन होते हैं, हम बिजनेस होते हैं, ठीक है।
तो बिजनेस में क्या होगा, ठीक है, इस कंसेप्ट के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो हर एक ट्रांजैक्शन के मैंने कहा कि ड्यूअल कंसेप्ट होता है, यानी कि डेबिट एंड क्रेडिट होता है। इसमें क्या होगा कि एसेट्स जो होंगे वो कैपिटल और जो लायबिलिटी होती है, कैपिटल प्लस लायबिलिटीज के बराबर हमारे एसेट्स होते हैं। कैपिटल क्या है, जो ऑनर ने इन्वेस्ट किया है बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए, ठीक है, वो हो गई कैपिटल। अब हम इसमें जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से हमारी इक्वेशन बनती है, क्या-क्या होता है। इक्वेशन पे जाने से पहले एक चीज और समझ लीजिए आप यहाँ पे कि ट्रांजैक्शन जो होती है, ठीक है, हमारी इक्वेशन के दोनों साइड सेम होनी चाहिए, ठीक है। अगर ऊपर नीचे है, अगर बराबर हमारा इक्वल नहीं आ रहा है, इट मींस आपकी कहीं पे मिस्टेक हो रही है, आप, आप कहीं इक्वेशन में गलती कर रहे हैं, ठीक है। और एक accounting equation को बैलेंस शीट इक्वेशन भी कहते हैं, ठीक है। बैलेंस शीट के बारे में हम बाद में पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे इतना जान लो कि accounting equation को बैलेंस शीट इक्वेशन भी कहते हैं। तो एक सवाल आपके मन में आ रहा होगा कि भाई जो प्रॉफिट होता है, जो प्रॉफिट होता है, क्या ये बिजनेस का क्या है, बिजनेस की एसेट है लायबिलिटी है? प्रॉफिट जो है क्या ये बिजनेस का एसेट है या लायबिलिटी है? अमूमन बच्चों का आंसर होता है कि सर ये एसेट है। बिल्कुल भी एसेट नहीं है। अरे भाई देखिए, प्रॉफिट हुआ है ना हमें, हम, हमें क्या हुआ है, हमें प्रॉफिट हुआ है, प्रॉफिट हुआ है, ठीक है, बिजनेस में प्रॉफिट हुआ है। तो बिजनेस में प्रॉफिट हुआ है तो हमें स्टार्ट किसने किया है भाई? स्टार्ट तो हमें किसने किया है? जो कैपिटल लगाई है वो तो ऑनर ने लगाई है। अब तो बिजनेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हमें उस ऑनर को पैसा देना है, ठीक है। तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा, ठीक है। समझ लो यहां से कि भाई बिजनेस ऑनर ने मुझे स्टार्ट किया है, यानी कि ऑनर ने हमको स्टार्ट किया है, ऑनर ने बिजनेस को स्टार्ट किया है, तो प्रॉफिट भी ऑनर को जाएगा, यानी कि ये हमारी एसेट साइड में नहीं आता। अभी आपको बताऊंगा कि एसेट साइड में क्या-क्या आता है और जो हमारी लायबिलिटीज और कैपिटल साइड है वहां पे क्या-क्या आता है, ठीक है गाइस। तो बढ़ते हैं आगे। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं, asset is equal to liability plus owners equity क्या होता है? ऑनर्स इक्विटी वही होता है कैपिटल। एसेट्स में क्या आते हैं हमारे, जैसे कैश, इन्वेंट्रीज, बिल्डिंग्स, लैंड लिया हमने, कोई इक्विपमेंट खरीदा हमने, ठीक है, कोई इक्विपमेंट है हमारे पास, अकाउंट्स है, अकाउंट रिसीवेबल हैं, जो मार्केट की सिक्योरिटीज हैं, यानी कि एसेट्स के बारे में हमने पढ़ा था कि एक फिक्स्ड एसेट होते हैं और एक क्या होते हैं, यानी कि एक लॉन्ग टर्म एसेट होते हैं और एक शॉर्ट टर्म एसेट होते हैं। तो लॉन्ग टर्म एसेट क्या होते हैं, जो एक साल से ज्यादा हमारा जो कैश है उसमें कन्वर्ट होते हैं, ठीक है, एक साल से ज्यादा वो टाइम लेते हैं। और शॉर्ट टर्म ये एसेट्स जो हैं उसमें क्या होता है कि वो एक साल के अंदर ही कैश में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो एसेट्स के बारे में हमने पीछे पढ़ा है, अगर, अगर आपको नहीं समझ आता है एसेट के बारे में, अभी एक बार फिर उस वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद आप इस वीडियो को देखिए।
उसके बाद लायबिलिटीज क्या होती हैं, व्हाट वी ओ, जो हमें वापस करना है वो क्या है, अकाउंट जो पे करने हैं, वेजेस हमें पे करनी है, टैक्स पे करने हैं, नोट्स पे करने हैं, बॉन्ड्स पे करने हैं, इंटरमीडिएट जो टर्म डेबिट वगैरह है वो सब हमें पे करना है, जितना भी कर्जा है वो हमें पे करना है, वो हो गई लायबिलिटीज, ठीक है, वो लायबिलिटी साइड में आएगा, ठीक है। जितना हमारा एसेट होगा उतनी हमारी लायबिलिटीज और ऑनर्स की इक्विटी दोनों मिलाकर होगा, ठीक है। जैसे कि ऑनर इक्विटी क्या हो गई, जो प्रॉफिट स्टॉक है उसका, जो कॉमन स्टॉक है, जो कैपिटल का सरप्लस है, रिटेन्ड अर्निंग जो है, ये सब किस में आता है, ये सब आता है गाइज हमारा जो लायबिलिटी साइड है। तो गाइज बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अब हम कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स को। तो गाइज इंपॉर्टेंट टिप्स जानने से पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं यहाँ पे कि इसमें एक चीज याद रखिएगा, हमेशा अकाउंट्स में जब भी हम पढ़ेंगे, आगे journal पढ़ेंगे, लेजर पढ़ेंगे, उसमें एक चीज आपको ध्यान में रखनी है कि हम कौन है, हम कौन है गाइज, हम बिजनेस हैं। हम कौन हैं, हम बिजनेस हैं, ऑनर नहीं हैं। हम बिजनेस हैं, हम ऑनर नहीं हैं। जो प्रॉफिट होगा वो हमारी लायबिलिटी होगी, वो क्या होगी, हमारी लायबिलिटी होगी, ठीक है। तो कुछ टिप्स आपको समझाऊंगा मैं यहाँ पे, उन टिप्स को आप अच्छे से समझिएगा। देखिए जो प्रॉफिट है हमारा वो क्या है, लायबिलिटी है, ठीक है। अगर हमारा प्रॉफिट बढ़ेगा तो हमारे, हमारी लायबिलिटी बढ़ेगी, उससे क्या होगा, जो कैपिटल है वो बढ़ेगी, कैपिटल है बढ़ेगी। अगर प्रॉफिट है तो ऑनर को अगर प्रॉफिट मिलेगा तो उससे क्या होगा, कैपिटल बढ़ेगी ना। उसके बाद एक्सपेंस क्या है, एक्सपेंस क्या है, एक्सपेंस अगर होगा तो प्रॉफिट हमारा कम होगा, ज्यादा खर्चा करेंगे तो प्रॉफिट ऑब्वियस सी बात है कम होगा। अगर प्रॉफिट कम होगा तो हमारी कैपिटल भी उसमें से, कैपिटल में से कम हो जाएगी, ठीक है। जब हमें कोई इनकम आएगी, अगर वो इनकम आएगी तो हमारा प्रॉफिट बढ़ेगा। क्या होगा गाइस, इनकम आएगी तो हमारा प्रॉफिट बढ़ेगा, उससे क्या होगा, हमारी कैपिटल भी बढ़ेगी, प्रॉफिट बढ़ेगा, कैपिटल भी बढ़ेगी, ऑब्वियस सी बात है। क्लियर समझ आया। अब उसके बाद ड्राइंग्स क्या है गाइस, ड्राइंग्स, ड्राइंग्स का मीन्स क्या होता है, कोई भी चीज पर्सनल यूज के लिए बिजनेस का यूज करना। अब जो बिजनेस का ऑन-, ऑनर है जो बिजनेस का, ठीक है, वो ड्राइंग को कैश में भी क्या कर सकता है, बिजनेस से निकाल सकता है। जो कुछ स्टॉक वगैरह है, जो गुड्स वगैरह है, उसको भी अपने लिए पर्सनल यूज के लिए निकाल सकता है। एसेट्स जो है जो बिजनेस की, वो भी अपने पर्सनल यूज के लिए वो यहाँ पे निकाल सकता है। अगर कैश निकालेगा, अगर कैश हमारा माइनस होगा तो कैपिटल भी हमारी माइनस होगी। देखो ड्राइंग जब भी करेंगे पर्सनल यूज के लिए, जब भी निकालेंगे, उससे हमारी कैपिटल माइनस होगी, ठीक है। अगर उसने कोई पर्सनल यूज के लिए कोई गुड्स ले ली, ठीक है, उससे भी हमारी कैपिटल क्या होगी, माइनस होगी। उ-, अगर उसने क्या किया, जो ऑनर है अगर वो बिजनेस की एसेट लेके घूम रहा है, गाड़ी लेके घूम रहा है, ठीक है, जो हमने बिजनेस के लिए मोटरसाइकिल वगैरह रखी है वो लेके घूम रहा है, ठीक है, तो बिजनेस का में क्या होगा, एसेट अगर माइनस होगी, अगर एसेट को निकाला, एसेट का खर्चा किया, तो कैपिटल का ऑब्वियस सी बात है कैपिटल में भी घाटा होगा, ठीक है।
फिर है गाइज हमारा आगे डेप्रिसिएशन। क्या है गाइज? डेप्रिसिएशन। गाइज ये आपको याद रखने ही रखने हैं, कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स हैं कि अगर ये होगा तो हमारे कैपिटल से क्या होगा, ठीक है, कैपिटल हमारा प्लस होगा या कैपिटल हमारा माइनस होगा। डेप्रिसिएशन क्या होता है? Reduction in the value of fixed asset, ठीक है। अगर हमने क्या किया, किसी चीज को यूज किया, किसी चीज को यूज किया हमने, एक साल यूज किया, दो साल यूज किया, तो बाद में क्या हो जाता है, सेकंड हैंड जिसको बोलते हैं ना, सेकंड हैंड। तो आप समझ लें कि सेकंड हैंड जो मोबाइल लेते हैं, ठीक है, उसकी जो वैल्यू है वो कम क्यों हो जाती है, उसकी कास्ट जो है कम क्यों हो जाती है, क्योंकि हमने उसको क्या किया है, उसको यूज किया है। यूज करने के बाद किसी भी फिक्स्ड एसेट की जो है क्या हो जाती है, रिडक्शन जो है वो कम हो जाती है, ठीक है। बिल्डिंग हो गया, प्लांट कोई हमने लगाया, उसकी, उसकी भी बाद में वैल्यू में क्या रिडक्शन हो जाएगी, मशीन हमने ली उसकी भी वैल्यू में रिडक्शन हो जाएगी। गाइज I hope कि आपको ये टिप्स समझ आ गई होंगी। इसका इफेक्ट क्या होता है मैं आपको बता दूं, जो डेप्रिसिएशन है, ठीक है गाइज, डेप्रिसिएशन का इफेक्ट क्या होता है, सबसे पहले डेप्रिसिएशन से हमारे जो एसेट्स हैं, ठीक है, उनमें गिरावट आती है। एसेट्स में क्या आती है, गिरावट आती है। डेप्रिसिएशन क्या है, डेप्रिसिएशन क्या है, डेप्रिसिएशन हमारा एक्सपेंस है। डेप्रिसिएशन हमारा क्या है गाइस, डेप्रिसिएशन हमारा एक्सपेंस है। अब मैंने कहा कि जब भी हमारा एक्सपेंस होगा, जब भी हमारा एक्सपेंस होगा उससे क्या होगा कि हमारा प्रॉफिट जो है वो कम हो जाएगा। अगर प्रॉफिट कम है तो कैपिटल भी हमारी कम हो जाएगी। I hope guys कि आपको यहाँ पे जो भी इंपॉर्टेंट टिप्स हैं वो अब याद रही होंगी, ठीक है। अब आगे मूव ऑन करते हैं क्वेश्चन की तरफ। देखिए यहाँ पे एक इलस्ट्रेशन है, इसको हम समझते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने इसको सॉल्व भी किया हुआ है, इसकी इक्वेशन भी बनाई हुई है अगले पेज पे। पहले हम देखते हैं कि इलस्ट्रेशन से पहले एक चीज आपको और समझाना चाहता हूं मैं गाइज। तो गाइज वो चीज क्या है उसको समझिएगा जरा। देखिए मैं आपको समझाता हूं। मान लो कि हमने क्या लिया, गुड्स कॉस्टिंग, गुड्स ली, कॉस्टिंग है उसकी टू हंड्रेड रुपीज, ठीक है, is sold for rupees three hundred, ठीक है। मेरे पास जो गुड्स है उसकी कास्ट जो है वो टू हंड्रेड रुपीज है और उसको मैंने सोल्ड किया, बिजनेस ने सोल्ड किया उसको थ्री हंड्रेड रुपीज में, ठीक है गाइस। अब देखिए गुड्स क्या है, गुड्स क्या है, ये तो हमारी एसेट्स है, ठीक है। अब मैंने गुड्स को बेचा, कितने में बेचा मैंने गुड्स को, गुड्स को मैंने दो सौ में बेचा, तो गुड्स मेरी क्या हो गई, गुड्स मेरी माइनस हो गई। तो मुझे क्या आया वहां से, कैश आया। कैश कितना आया मेरे पास, कैश आया मेरे पास थ्री हंड्रेड। कैश क्या आएगा इस मेरे पास थ्री हंड्रेड। तो अब यहां से मुझे क्या हुआ, गुड्स थी मेरी टू हंड्रेड की, कैश आया मेरे पास थ्री हंड्रेड। तो गाइज हमें यहां से क्या हुआ, हंड्रेड रुपीज का प्रॉफिट हुआ कि नहीं हुआ, हंड्रेड रुपीज का प्रॉफिट हुआ ना, तो अगर हंड्रेड रुपीज का प्रॉफिट हुआ है तो प्रॉफिट क्या होता है हमारा, जो बिजनेस का जो प्रॉफिट होता है वो होती है गाइस कैपिटल। वो क्या होती है, जो बिजनेस का प्रॉफिट होता है वो होती है कैपिटल। अब कितने रुपीस का यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है, सौ रुपीस का, तो कैपिटल कितनी बढ़ेगी हमारी, कैपिटल बढ़ेगी हमारी सौ रुपीस। ठीक है, कैपिटल कितनी प्लस होगी हमारी, सौ रुपीस, यानी कि बिजनेस में जितना प्रॉफिट हुआ है उतनी ही हमारी कैपिटल भी बढ़ेगी। आ गया कि नहीं आ गया बराबर, देखिए यहाँ पे, ठीक है, कैश में से गुड्स को माइनस किया, ठीक है, कैश कितना दिया उसने, थ्री हंड्रेड रुपीज दिया, गुड्स कितने की थी, टू हंड्रेड की थी, प्रॉफिट निकला हमारा यहाँ पे हंड्रेड रुपीज। ठीक है, और यहाँ पे प्रॉफिट क्या होता है, प्रॉफिट होती है हमारी लाइबिलिटी, यानी कि कैपिटल साइड में इसको हम क्या करते हैं, लिखते हैं। तो कैपिटल हमारी क्या हो गई, हंड्रेड आई, और यहाँ पे प्रॉफिट कितना हुआ था, प्रॉफिट हुआ था हमारा हंड्रेड। ठीक है गाइस, आई होप कि आपको यहाँ पे इस चीज के बारे में समझ आ गई होगी। देखो गाइस, सेम इफेक्ट होना चाहिए दोनों साइड में। इस साइड भी क्या आया था मेरा, सौ रुपीज आया था, हंड्रेड रुपीज प्रॉफिट हुआ था, कैपिटल में भी कितना ऐड हुआ, हंड्रेड रुपीज ऐड हुआ, तो आया कि नहीं आया सेम इफेक्ट, सेम इफेक्ट आया कि नहीं आया गाइस। आपके पास अगर समझ नहीं आता है, आपके पास एक पावर है, वो है पॉज बटन। पॉज कीजिए, वीडियो को रिवाइंड कीजिए, एक बार फिर से वीडियो को देखिए तो आपको ये पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो गाइस देखते हैं आगे क्या है। Raman started the business with cash five lakh. Raman जो है बिजनेस स्टार्ट करता है पांच लाख रुपए से। तो गाइस क्या किया, कैश, क्या किया रमन ने, बिजनेस को कैश से स्टार्ट किया। कितने कैश से स्टार्ट किया, पांच लाख रुपए से। तो गाइस देखिएगा, एक बार हम वहां देखें, एक बार यहां देखेंगे। ठीक है गाइस, देखिए रमन ने क्या किया, बिजनेस स्टार्ट किया कैश से। कितना कैश लगाया रमन ने, पांच लाख रुपया। कितना कैश लगाया रमन ने गाइस, पांच लाख रुपया। ठीक है, पांच लाख कैश लगाया, तो अब उसने कैश लगाया वो तो कैपिटल भी बन जाएगा। ठीक है, कैपिटल साइड में भी वो कैश आ जाएगा, याद रखना गाइस। ये पांच लाख, यहां भी पांच लाख। ठीक है, अभी तो इक्वल चल रहा है, बिल्कुल चल रहा है। उसके बाद अगला देखते हैं आपको क्या करना है। सबसे पहले ये जो इसका जो हमारा बनाने का जो फॉर्मेट होता है वो कुछ इस तरह से होता है। देखिए सबसे पहले आपको एक लंबी लाइन ड्रॉ करनी, जैसे मैंने यहाँ पे की है। एक साइड एसेट लिख लो, एक साइड लाइबिलिटीज प्लस कैपिटल लिख लो। ठीक है, आपको पता है कि एसेट में मैंने पीछे बता दिया कि एसेट में हमने किस किस चीज को काउंट करना है और लाइबिलिटीज में किस किस चीज को काउंट करना है। ठीक है, उसके बाद एक लंबी सी लाइन खींच लो। क्या करना है, ज्यादा साइड आपको सिक्सटी परसेंट मान लो, सिक्सटी फोर्टी का रेशियो ले लो। सिक्सटी आपने रखना है एसेट के लिए, फोर्टी रखना है आपने किसके लिए, लाइबिलिटीज के लिए। ठीक है, जैसे मैंने पेपर को जो है हॉरिजॉन्टल वे में रखा है, उस तरह से आपको पेपर को हॉरिजॉन्टल वे में रखना है, फिर इसको देखना है। देखिए गाइस, कैश कितना आया हमारे पास, कैश खर्चा उसने पांच लाख रुपए का बिजनेस स्टार्ट किया। ठीक है, कैश कितना है अब, पांच लाख रुपए है। टोटल कैपिटल कितनी है, टोटल कैपिटल भी हमारे पास पांच लाख रुपए है अभी। ठीक है, फिर देखते हैं आगे क्वेश्चन को।
Opened bank account with amount forty eight thousand, ठीक है। उसके पास कैश कितना था, पांच हजार, पांच लाख का उसके पास क्या था, पांच लाख का उसके पास कैश था। उसमें से उसने बैंक अकाउंट खोला, खाता खुलवाया, खाते में कितने डाले, चार लाख अस्सी हजार। कितने डाले गाइस, चार लाख अस्सी हजार। अब देखिए उसने क्या किया, पैसे उसके पास थे पहले पांच लाख, अब उसने चार लाख अस्सी हजार को बैंक में डाल दिया, ठीक है। इसमें से कैश में से माइनस हो जाएगा, कैश में से वो चार लाख इक्यासी अस्सी हजार माइनस हो जाएगा। उसके बाद बैंक में कितने डाले उसने, बैंक में डाले उसने चार लाख अस्सी हजार। तो अब कैश कितना बचा उसके पास, अब देखिए यहाँ पे कैपिटल कितनी रहेगी, कैपिटल तो वही रहेगी। अब इसको एक लाइन और लगा दो, मैंने जो पीछे प्लस माइनस करने को कहा था वही करेंगे यहाँ पे। अब इसको हम तो पांच लाख में से चार लाख अस्सी हजार माइनस करेंगे तो हमारे पास बचेगा गाइस दो, यानी कि बीस हजार बचेगा हमारे पास, बच गया बीस। कैश कितना बचा मेरे पास, अब कैश बचा मेरे पास बीस हजार रुपया, ठीक है। अब कैश बचा बीस हजार रुपया, तो खाते में जो मेरा बैंक अकाउंट में कितने पैसे आ गए, बैंक अकाउंट में आ गए मेरे चार लाख अस्सी हजार, यानी कि पूरे कितने हो गए, ये पूरे पैसे हो गए पांच लाख। पांच लाख कैपिटल अभी मेरे पास है और पांच लाख जो है यहाँ पर भी मेरे पास एसेट में भी है, ठीक है। अब देखते हैं अगला थर्ड क्या है। आपको बस ऐसे ही सीरियल नंबर लगाते जाना है। एक सीरियल नंबर करने के बाद उसको बाद में इक्वेशन में उसको कर लो, प्लस माइनस जो भी करना है प्लस माइनस करेंगे। उसके बाद कहता है कि bought furniture for rupees sixty thousand, ठीक है, सिक्सटी थाउजेंड का वो फर्नीचर खरीदता है and issued a cheque for the same, और इसके लिए वो चेक इश्यू करता है। देखिएगा गाइस क्या करता है, सिक्सटी थाउजेंड का वो फर्नीचर खरीदता है और एक चेक इश्यू करता है इसके लिए। अब देखो इसको हम कैसे हम वहां पे accounting equation में करेंगे। क्या करता है, वो फर्नीचर खरीदता है। कितना फर्नीचर खरीदता है, सिक्सटी थाउजेंड का फर्नीचर लिखा मैंने ऊपर, फिर मैंने सिक्सटी थाउजेंड लिखा। ये पहले ऊपर लिखना है, आप, आपको साथ साथ में लिखते रहना है जो जो हमारे पास इलस्ट्रेशन में पूछा जाएगा, ठीक है। सिक्सटी थाउजेंड का कैश, सिक्सटी थाउजेंड का कैश क्या किया, ऐड किया अकाउंट में, ठीक है। उसके बाद अब हमारे पास बैंक में कितना पैसा था, बैंक में पैसा था हमारे पास चार लाख अस्सी हजार, उसमें से सिक्सटी थाउजेंड का मैंने फर्नीचर ले लिया, सिक्सटी थाउजेंड का मैंने फर्नीचर ले लिया, तो इस चार लाख अस्सी हजार में से सिक्सटी थाउजेंड तो माइनस हो जाएगा, यानी कि मैंने चेक दिया ना। अब देखो मेरे पास टोटल है, मेरे पास टोटल है कितने, बीस हजार, ठीक है, टोटल है मेरे पास बीस हजार। तो बीस हजार में से मैंने क्या किया, अब मेरे पास सिक्सटी थाउजेंड तो है ही नहीं, फर्नीचर वाले को मैं ऑब्वियस सी बात उसको मैं चेक ही दूंगा। तो मैंने क्या किया, फर्नीचर वाले को मैंने साठ हजार का यहाँ पे चेक दे दिया। तो मेरे पास अब बैंक में कितने थे, बैंक में थे मेरे पास चार लाख अस्सी हजार, कम कितने हो जाएंगे मेरे पास साठ हजार मेरे पास माइनस हो जाएंगे गाइस।
तो अब हम इसको क्या करेंगे, अब हमारे पास इसमें से माइनस करना पड़ेगा, क्योंकि बैंक में तो मेरे पास चार लाख अस्सी हजार थे, तो मैंने साठ हजार का चेक दे दिया, मैंने फर्नीचर ले लिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, बीस हजार का बीस हजार सेम रहेगा, हमारे पास कैश बचा हुआ है बीस हजार का भी मेरे पास। उसके बाद चार लाख अस्सी हजार मेरे पास बैंक अकाउंट में से साठ हजार का मैंने फर्नीचर ले लिया, बचे कितने मेरे पास, चार लाख बीस हजार बचे मेरे पास, ठीक है गाइस। उसके बाद साठ हजार का साठ हजार ऐसे रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे मेरे कैपिटल कितनी है, कैपिटल वही सेम, इस साइड बराबर है, अभी यहाँ कुछ नहीं हुआ है, ठीक है। फिर हम चौथा देखते हैं, फिर हम क्या देखते हैं, चौथा पॉइंट क्या पूछा गया है, bought plant from Ramji Lal, उसने रामजी लाल से एक प्लांट खरीदा, ठीक है। कौन सा प्लांट, ये पौधा वाला प्लांट नहीं, यानी कि बिजनेस प्लांट खरीदा उससे, बिजनेस करने के लिए कोई प्लांट खरीदा, कितने का खरीदा, एक लाख पच्चीस हजार का। कितने का खरीदा गाइस, एक लाख पच्चीस हजार का उससे उसने प्लांट खरीदा और उसको दस हजार उसने कैश में दे दिए, ठीक है। मान लो दस हजार उसने उसको कैश दे दिया, खरीदा कितने का, एक लाख पच्चीस हजार का, दस हजार उसने उसको एडवांस में दे दिया। अब उसको कैसे हम उसमें accounting equation में लिखेंगे, देखिएगा यहाँ पे अब आपके सामने क्या है कि अब उसने उसको कितना कैश दिया, कैश में बराबर नीचे आ जाओ कैश वाली साइड में, कैश कितना दिया उसने उसको, दस हजार का कैश दिया, तो कैश दिया तो क्या हो जाएगा, कैश माइनस हो जाएगा इसमें से, ठीक है। अब प्लांट कितने का खरीदा उसने, प्लांट लिख लो आगे, प्लांट के नीचे कितने का खरीदा उसने, प्लांट, प्लांट खरीदा उसने गाइस एक लाख पच्चीस हजार का। कितने का प्लांट खरीदा, एक लाख पच्चीस हजार का उसने उससे प्लांट खरीदा। अब गाइस दस हजार तो उसने उसको दिए, प्लांट था एक लाख पच्चीस हजार का, अब उसको कितने उसको देने हैं, उसको देने हैं उसने एक लाख पंद्रह हजार, ठीक है ना। पच्चीस हजार का क्या था, प्लांट था एक लाख पच्चीस हजार का, उसने उसको दस हजार दे दिए, अब देने कितने हैं उसने उसको एक लाख पंद्रह हजार। अब जो देने हैं तो वो क्या हो जाएगा, लाइबिलिटी हो जाएगी। क्या हो जाएगी गाइस हमारी लाइबिलिटी, यानी कि राम जी को कितने पैसे देने हैं उसको अभी एक लाख पंद्रह हजार उसने अभी राम जी को देना है गाइस, ठीक है। यहां तक समझ आ गया, वेरी गुड। तो अब हमारे पास, अब हम इसको प्लस लगा सकते हैं। अब हमारे पास लाइबिलिटी कितनी बची, हमारे पास कैपिटल कितनी बची, पांच लाख की पूरी कैपिटल अभी मेरे पास है, और इसमें लाइबिलिटी कितनी हो गई मेरी, एक लाख पंद्रह हजार मुझे देने हैं, ठीक है गाइस, समझ रहे हो यहां तक, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है। अब अगला देखते हैं, अगला स्टेप क्या है। फिर बोलता है कि goods purchased from Sumit traders rupees fifty five thousand. फिर क्या कहता है, गुड्स परचेज करता है, गुड्स को खरीदता है किससे, सुमित ट्रेडर्स से फिफ्टी फाइव थाउजेंड में। कितने में, फिफ्टी फाइव थाउजेंड में गुड्स को परचेज करता है, ठीक है। थोड़ा मैं यहाँ पे आपको जूम करके दिखाता हूं, देखिएगा गाइस, गुड्स को परचेज करता है कितने में, फिफ्टी फाइव थाउजेंड में गुड्स को परचेज करता है। देखिए ऊपर मैंने क्या लिख लिया, ऊपर देखिए गाइस मैंने लिख लिया गुड्स, ठीक है, मैंने जीडीएस लिखा है, आप पूरा गुड्स लिखिएगा, अगर नहीं जगह नहीं बचती जीडीएस लिखिएगा। गुड्स कितने की परचेज की, गुड्स परचेज की 55,000 की। कितने की परचेज की गाइस गुड्स, 55,000 की। अब इसने यहाँ पे तो ऐसा कुछ नहीं बोला है, इसने तो हमें कुछ नहीं बोला, इसने, इसने ना ही हमें कैश बोला है, ठीक है, ना ही इसने कुछ बोला है, सीधा बोला इसने परचेज किया। जब सिंपल बोलेगा परचेज किया मतलब उसने क्या लिया है, क्रेडिट पे पैसा लिया है, यानी कि जो उसने गुड्स लिए हैं वो उसने क्या लिया है गाइस, उधारी पर ली है। अगर उधारी पे ली है उसको वापस करना है, वो क्या बन जाएगा, वो लाइबिलिटी बन जाएगी। आई होप गाइस कि आपको समझ आ रही है। तो दिखाता हूं आगे, उसको मैंने कहां पे लिखा, देखो उसको मैंने क्या कर दिया, अब उसने क्रेडिट पे लिया, क्रेडिट पे लिया तो कितने, कितने का क्रेडिट है, पचुंजा हजार का, ठीक है, 55,000 का क्या हो गया गाइस, क्रेडिट हो गया, ठीक है गाइस, यहां तक समझ आई। इसके बाद क्या करेंगे अब इसको, अब इसके बाद हम करेंगे इसको इक्वेशन में सेट। 10,000 हमारे पास कैश है अभी बचा हुआ है, ठीक है। उसके बाद 4,20,000 मेरे पास बैंक खाते में बचे हुए हैं। उसके बाद 60,000 का मेरे पास फर्नीचर पड़ा हुआ है। उसके बाद प्लांट जो मैंने लिया है 1,25,000 का लिया है, उसमें से मैंने 10,000 पे कर दिए हैं और 1,15,000 मेरे को अभी और उसके पे करने हैं। उसके बाद मैंने पचुंजा हजार का क्या लिया है, पचुंजा हजार के मैंने गुड्स लिए हैं, तो वो मैंने अभी उसका पैसा नहीं दिया है, वो मेरे पास क्या है, वो भी मुझे उसको देने हैं, वो मैंने उधारी पे लिया है गाइस। वो क्या लिया है मैंने, वो उधारी पे लिया है, ठीक है गाइस। तो एक इसकी अगली वो देखते हैं क्या है, हमारे पूछा क्या गया है। फिर बोलता है कि goods costing rupees twenty five thousand sold to Rajni enterprises for rupees thirty five thousand, ठीक है। कहता है कि गुड्स की जो कॉस्ट है वो 25,000 है। कितनी है गाइस, गुड्स की जो कॉस्ट है वो 25,000 है, लेकिन वो बेची जाती है किसको, रजनी एंटरप्राइजेस को, कितने रुपए में, 35,000 में। अब यहाँ पे सीधा सीधा पता है कि कास्ट 25,000 है, बेची 35 में है, तो क्या हो रहा है हमें, सिंपल सी बात है 10,000 रुपए का गाइस प्रॉफिट हो रहा है हमें यहाँ पे, ठीक है। देखते हैं इसको accounting equation में किस तरह लिखना है। देखिए यहाँ पे फिर से एक बार जूम करके मैं आपको दिखाता हूं क्या किया हमने। अभी हमने यहाँ पे क्या किया, जो गुड्स थी, जो गुड्स थी वो क्या की, हमारे पास गुड्स कितनी खरीदी थी पहले हमने, पचपन हजार की खरीदी थी, खरीदी थी ना पचपन हजार की गुड हमने, वेरी गुड खरीदी थी। उसमें से मैंने पच्चीस हजार रुपए की जो गुड्स हैं वो बेच दी, ठीक है। कितने में बेची, कितने में बेची गाइस, देखो किसको बेची मैंने, डेटर्स को। किसको बेची मैंने, डेटर्स को, ठीक है। तो कितने में बेची मैंने, पैंतीस हजार में। कितने में बेची, पैंतीस हजार में। तो गाइस सिंपल यहां पे याद रखो कि पैंतीस हजार की आपने क्या बेची, गुड्स बेची।
ठीक है, मतलब 25 की थी तो 35 में बेची, तो इसमें 35 में से 25 गया तो कितना प्रॉफिट हुआ यहाँ पे आपको, 10,000 का। तो प्रॉफिट मैंने पहले ही कहा था कि प्रॉफिट होगा तो वो क्या होगी हमारी, वो गाइस वो होगी हमारी लायबिलिटी साइड। तो मैंने यहाँ पे कैपिटल में उसको ऐड कर दिया। मैंने क्या कहा था कि अगर आपका प्रॉफिट बढ़ेगा, प्रॉफिट अगर आपका इंक्रीज होगा तो कैपिटल साइड भी हमारी इंक्रीज होती है। तो मैंने गाइस क्या किया यहाँ पे, देखिए क्या किया मैंने, मैंने कैपिटल में इसको क्या कर दिया, कैपिटल में मैंने इसको प्लस कर दिया। तो प्लस कर दिया तो लगा लीजिए एक लाइन, एक लाइन आपने लगा दी। तो चलो करते हैं इसको प्लस फिर अब, ठीक है। यहाँ पे कितना था हमारे पास, 10,000 हमारे पास अभी क्या है, कैश पड़ा हुआ है, 4,20,000 हमारे बैंक में पड़ा हुआ है, 60,000 का मेरे पास फर्नीचर पड़ा हुआ है, 1,25,000 का जो मैंने क्या प्लांट खरीदा है उसको मैंने 10,000 मैंने एडवांस पे कर दिए हैं, 1,15,000 मैंने उसको अभी राम जी को पे करने हैं। उसके बाद 55,000 की मैंने गुड्स खरीदी थी पहले, उसमें से मैंने 25,000 की बेच दी, तो कितनी गुड्स बची मेरे पास, 30,000 की गुड्स मेरे पास बची, ठीक है। और 35,000 का मैंने क्या करा, मैंने डेटर्स को मैंने क्या कर दिया, चीज मैंने बेच दी, ठीक है। डेटर्स वगैरह सब कहां पे आएंगे, एसेट साइड, क्योंकि डेटर्स क्या होते हैं गाइस, डेटर से हमें क्या होता है, डेटर जो हमारे पास बिजनेस में आता है, डेबिट जिसको बोलते हैं, डॉक्टर साहब समझे इसको, ठीक है। यानी कि डेबिट से क्या होता है, हमारे बिजनेस में क्या होता है, फायदा होता है, ठीक है। जो बिजनेस में आता है उसे हम कहते हैं डेबिट। मैंने पिछली वीडियो में पढ़ाया है, अगर समझ नहीं आई दोबारा उस वीडियो को देख लीजिएगा, ठीक है। अब 35,000 हो गया, अब इस किसके बराबर है, 1,15,000 जो मुझे राम जी को देने हैं, 55,000 जो मेरे पास क्या है, जो मेरे पास क्रेडिट है, उधार पड़ा है, जो भी मुझे, जो मुझको वो भी वापस करना है, ठीक है। उसके बाद तो टोटल यहां पे मेरा क्या हो गया, 5,10,000 मेरे पास कैपिटल आ गई, 5,10,000 की मेरे पास कैपिटल आ गई। तो गाइज ये अभी तक हमने पढ़ा। अब हम देखते हैं इसमें कि दूसरी क्या है, दूसरी एंट्री क्या करनी है। अब हमें कहता है कि पेड मंथली स्टोर रेंट। अब उसने क्या किया, बिजनेस में तो स्टोर का रेंट भी पे करना होगा, ठीक है। वो मंथ, मंथली स्टोर रेंट जो है 2500 रुपया दे देता है, किसमें, कैश में। याद रखना, अब ये कैश में दे रहा है तो आपको कैश वाली साइड पे लिखना होगा। देखिए मैंने कैसे लिखा, देखिएगा यहाँ पे गाइस, मैंने क्या किया, 2500 रुपया, इनके साथ में एंट्री है ना, तो 2500 रुपया मैंने कैश दे दिया, ठीक है। रेंट था भाई, मेरे एसेट थी, मैंने उसको दे दिया, कैश में दे दिया।
अगर आप सभी कैंडिडेट्स फुल लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो ज्वाइन करिए हमारा panchayat account assistant online course. इस कोर्स में आपको full lectures, notes, MCQs, online test series जैसे सभी प्रीमियम फीचर्स प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। ज्वाइनिंग के लिए आपको सिर्फ one four double nine rupees पे करना है और ज्वाइन करने के लिए आप मैसेज करें हमारे व्हाट्सएप नंबर seven double zero six double three two seven two four पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी। लास्ट में सिर्फ एक ही चीज़ कहूँगा कि यूट्यूब पे बहुत सारी फ्री क्लासेस हो रही हैं, लेकिन वो सारी के सारी ओवरलोडेड कंटेंट है। आप उन सबको पढ़ के सिर्फ और सिर्फ अपने माइंड में कंफ्यूजन क्रिएट करोगे।
कभी भी डाउट क्लियर्स नहीं होने वाले। सो, इसीलिए मैं रिकमेंड कर रहा हूँ कि ज्वाइन करिए हमारा फुल account assistant कोर्स और आपको ऑन द स्पॉट सभी लेक्चर्स की फॉर्म में सभी नोट्स प्लस लेक्चर्स प्रोवाइड हो जाएंगे। Thank you.